हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है इंसानों पर वेज और नॉन वेज का प्रभाव। जय जगन्नाथ। हमें कई पशुओं के जन्म के बाद इंसान का शरीर मिला है। इसे समझ, इस शरीर का सम्मान कर इसका सही से पालन पोषण करें। ईश्वर ने यह शरीर नॉनवेज के लिए नहीं बनाया है। मांसाहारी जानवर जैसे शेर की आंत करीब तीन फीट है, जिससे उनका खाना छः घंटे में हजम हो जाता है। उनकी थूक भी एसिडिक होती है, जो मांस को गलाने में सहायता करती है। दांत और पंजे भी नोकीले होते हैं, जिससे वे मांस को अच्छे से काट पाते हैं। वहीं दूसरी ओर हम इंसानों की छोटी आंत करीब 22 फीट होती है, जिसके कारण मांसाहार खाने को हजम करने के लिए 48 घंटे लग जाते हैं। हमारी थूक भी बेसिक होती है, जो मांस को आसानी से गला नहीं सकती। हमारे दांत भी ऐसे हैं कि मांस खाने के लिए हमें उन्हें दुकानों में कटवाना पड़ता है। इससे साफ पता चलता है कि हम इंसान नॉनवेज खाने के लिए नहीं बने हैं। दूध और दूध से संबंधित उत्पाद शाकाहारी खा सकते हैं। गाय का दूध पीना कोई पाप नहीं, बस ये याद रखें कि वह कोई हिंसा या ज़बरदस्ती से नहीं निकाला गया हो। वेदों में कहा गया है कि जैसा अन्न वैसा मन। हमारे खाने से ही रक्त, मांसपेशियां, ऊर्जा बनती है। खाने से जो ऊर्जा मिलती है वह आगे चलकर हमारा मन बनता है। हम जो भी खाते हैं उस चीज़ की ऊर्जा हम में आ जाती है। इंसानों में सिर्फ दो भावनाएं होती हैं, पहला प्यार, दूसरा डर। प्यार की भावनाओं में आते हैं करुणा, कृतज्ञता, प्यार, और डर की भावनाओं में आते हैं घृणा, गुस्सा, नफरत, ईर्ष्या और सारे नकारात्मक भावनाएं। जब पशु या पक्षी को मांस के लिए काटा जाता है तो उनमें डर के हार्मोन्स प्रवाहित होते हैं, जो खाने के रूप में हमारे अंदर आ जाते हैं। चाहे हम उसे कितनी भी तापमान में पकाएं, वह डर की ऊर्जा हमारे शरीर का हिस्सा बन जाती है। याद रखें, ऊर्जा को नष्ट नहीं किया जा सकता है, केवल उसका रूप बदला जा सकता है। यही ऊर्जा हमारे मन और तन में अत्यंत प्रभाव डालता है। जो भी डर और उससे संबंधित नकारात्मक भावनाएं जैसे ईर्ष्या, गुस्सा, घृणा इत्यादि हमसे आकर्षित होने लगते हैं, क्योंकि हम हमारे ऊर्जा क्षेत्र यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में से डर की फ्रीक्वेंसी से यह सब ऊर्जा आकर्षित करते हैं।
इस अवस्था में नकारात्मक सोच बहुत आम बात है। किसी भी जानवर या पक्षी को हमारे वजह से मारा जाता है तो हम बुरे कर्म बना लेते हैं। जब हम किसी का दर्द और पीड़ा आहार के रूप में ग्रहण करते हैं तो हमें अच्छा स्वास्थ्य और शांतिपूर्ण जिंदगी कैसे प्राप्त होगी? आहार से मन बनता है, मन से विचार उत्पन्न होते हैं जिससे भावनाएं बनती हैं और यही भावनाएं हमसे अच्छे या बुरे कार्य कराती हैं जो कर्म का रूप लेते हैं। खाना हमारे चेतना पर सीधा असर डालता है। खाना यानी कि ऊर्जा। जब हम सात्विक आहार करते हैं तो हमारे मन और व्यवहार में एकता रहती है, चेतना में भी स्पष्टता और शुद्धता रहती है। हाई वाइब्रेशन फूड हमारे चेतना को हाई वाइब्रेशन में रखेंगे, वहीं लो वाइब्रेशन फूड हमारे चेतना को लो वाइब्रेशन में रखेंगे, जो हमें नकारात्मक भावनाओं की ओर ले जाएंगे, जिससे शरीर में जहरीले पदार्थ का बहाव होता है, जो हमारे शरीर में बीमारियों की मूल वजह बन जाती है। अब आप कहेंगे कि पेड़ पौधे खाने से कर्म कैसे नहीं बनते, यहाँ भी तो किसी की जान जा रही है। क्या आपने पेड़ों को कभी अपना फल खाते देखा है? वे सिर्फ देना जानते हैं। पक्षी जब उन पर घोंसला या बैठ चहचहाते हैं तो पेड़ों को आनंद मिलता है। जड़ जगत के भौतिक, सूक्ष्म, भावनात्मक शरीर और चेतना पूरी तरह से विकसित होती है। वे हमेशा कृतज्ञ और सेवा के भाव से भरे होते हैं। इसीलिए तो हमारे भावनाओं को जड़ जगत समझ पाते हैं। जब हम कोई पौधा या वृक्ष खाने के लिए काट या उखाड़ देते हैं तो बहुत कम कर्म बनते हैं, क्योंकि ये हमारे जीवित रहने के लिए ज़रूरी है। इसीलिए तो पौधों को निर्माता और पशुओं को उपभोक्ता कहा गया है। जबकि पशुओं चेतना के स्तर पर जड़ जगत से ऊपर होते हैं। उनकी भौतिक, सूक्ष्म और भावनात्मक शरीर पूरी तरह से विकसित होती है, पर उनका इंसानों जैसा दिमाग नहीं होता। वे सिर्फ सहज ज्ञान यानी कि इंस्टेंट्स पर जीते हैं और उनका निम्न मानसिक स्तर पूरी तरह से विकसित होता है, जिसे हम पशु प्रकृति कहते हैं।
जिन्हें खाने पर हम भी पशुओं जैसा व्यवहार करते हैं। वहीं इंसान के भौतिक, सूक्ष्म, भावनात्मक और मानसिक स्तर पूरी तरह से विकसित होते हैं। हमारे दिमाग के साथ अंतर्ज्ञान भी है, जिस वजह से हम जिम्मेदार बनते हैं ये निर्णय लेने का कि हमें क्या खाना चाहिए। हम सब खनिज जगत, जड़ जगत, पशु जगत के बाद इंसान बनते हैं, इसीलिए ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम हर जीवन का सम्मान करें। धन्यवाद। अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना।